ग्यारह महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
नमस्कार, मैं रविशंकर, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत स्वागत है। जगह थी पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना में मौजूद Hangzhou. मौका था Asian games का। हमारे भारतीय खिलाड़ियों ने इस मौके को हाथ से जाने नहीं दिया और इन खेलों के बहत्तर सालों के इतिहास में पहली बार मेडल्स का शतक जड़ दिया। सिर्फ शतक ही नहीं जड़ा, जबकि 107 मेडल जीत लिए, जिसमें 28 तो गोल्ड ही शामिल हैं, जबकि 41 ब्रॉन्ज और 38 सिल्वर मेडल अपने नाम कर लिए। सिर्फ इतना ही नहीं, ऐसा भी पहली बार ही हुआ है जब भारत ने एशियन खेलों में टॉप पाँच पोजीशन पर फिनिश किया और चौथा स्थान हासिल किया। यानी इस Asian games में भारत से आगे सिर्फ चीन, जापान, साउथ कोरिया ही निकल सके। बड़ी बात नहीं कि अगली बार ये भी पीछे हो जाएँ। इस जीत में एक चीज और खास है, वो ये कि जब उन्नीस सौ इक्यावन में Asian games की शुरुआत हुई थी तब हमने पंद्रह गोल्ड जीते थे और सेकंड पोजीशन हासिल की थी। लेकिन इस पंद्रह गोल्ड के अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए अड़सठ साल लग गए और 2018 में हुए Asian games में हमने 16 गोल्ड जीत लिए, लेकिन अपने इस 16 गोल्ड वाले रिकॉर्ड को हमने पाँच सालों में ही ध्वस्त कर दिया और साल 2023 में 28 गोल्ड झटक लिए। देश के लिए आए इन मेडल्स में सबसे खास बात यह रही कि महिला खिलाड़ियों की भागीदारी पुरुषों के बराबर ही रही, यानी 107 में से 43 प्रतिशत यानी कुल 46 मेडल महिला खिलाड़ियों ने दिलाए। 48 प्रतिशत यानी बावन मेडल पुरुष खिलाड़ियों ने, वहीं 9 मेडल मिक्स्ड इवेंट में भी मिले। अब सवाल ये कि किन खेलों में खिलाड़ियों ने goldmedal दिलाए, तो archery, athletics, cricket, kabaddi, shooting और स्क्वैश के महिला इवेंट्स में भारत ने goldmedal जीते, जबकि पुरुष खिलाड़ियों ने भी इन खेलों के अलावा बैडमिंटन, हॉकी और घुड़सवारी में भी भारत को ऐतिहासिक goldmedal दिलाए। यानी Asian games के इन ऐतिहासिक आंकड़ों के लिए महिला या पुरुष एक दूसरे के बराबर ही चले। चलिए अब आपको उन खेलों और खिलाड़ियों के नाम बताते हैं जहां से देश को गोल्ड मिले हैं। आर्चरी खेलों के कंपाउंड मेंस और विमेंस इंडिविजुअल कैटेगरी में ज्योति सुरेखा और ओजस प्रवीण ने एक-एक मेडल जीता, जबकि आर्चरी खेलों के ही कंपाउंड टीम कैटेगरी के लिए मेंस, विमेंस और मिक्स्ड टीम ने भी एक-एक गोल्ड अपने नाम किया। अब बारी आती है एथलेटिक्स की, तो मेंस 3000 मीटर स्टीपल चेज में Avinash Sable ने एक गोल्ड जीता। एथलेटिक्स में ही चार इंटू चार हजार मीटर रिले में मेंस टीम ने एक गोल्ड जीता। वहीं मेंस जेवलिन थ्रो में neeraj chopra ने, शॉट पुट में तजिंदर पाल सिंह ने, विमेंस 5000 मीटर रेस में Parul Chaudhary ने और विमेंस जेवलिन थ्रो में अन्नू रानी ने गोल्ड जीता है।
इसके बाद सबसे ज्यादा मेडल शूटिंग में जीते गए हैं। बात अगर मेंस टीम की करें तो 10 metre air pistol team, 10 metre air rifle team, 50 metre rifle तीन पोजीशन टीम और ट्रैप टीम ने एक एक goldmedal जीता है। शूटिंग की ही 10 metre air pistol women's category में पलक गुलिया ने एक goldmedal अपने नाम किया, तो विमेंस टीम ने 25 मीटर पिस्टल में एक गोल्ड जीता है। इसके अलावा 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन विमेंस के लिए सिफ्त कौर ने एक goldmedal अपने नाम किया। अब बारी आती है स्क्वैश की, तो इस खेल में अगर मेंस टीम की बात करें तो एक मेडल हाथ लगा, जबकि मिक्स्ड डबल्स कैटेगरी के लिए दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पार की जोड़ी ने एक गोल्ड अपने और देश के नाम किया। फिर बारी आती है बैडमिंटन की, तो इसमें मेंस डबल्स कैटेगरी के लिए सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने गोल्ड जीता। क्रिकेट मेंस टीम और विमेंस टीम दोनों ने एक एक गोल्ड अपने नाम किया। घुड़सवारी के लिए ड्रेसाज टीम कैटेगरी में भारत की ओर से मिक्स्ड टीम को गोल्ड मिला। हॉकी मेंस टीम ने एक गोल्ड अपने नाम किया। कबड्डी की मेंस और विमेंस दोनों टीम ने गोल्ड अपने नाम किया और देश को ये उपलब्धि हासिल करवाई। यहीं पर एक बात और करनी बेहद ज़रूरी है कि भले ही हमने आधिकारिक तौर पर 160 मेडल जीते हों, लेकिन हमारे खिलाड़ियों ने कुल मिलाकर 113 मेडल अपने नाम किए हैं। दरअसल हमारे कुश्ती के खिलाड़ियों ने भी छह मेडल अपने नाम किए हैं। दुर्भाग्यवश कुश्ती राजनीतिक चोट लगने और विश्व कुश्ती संघ की ओर से भारतीय कुश्ती संघ को बैन किए जाने के कारण ये मेडल देश के लिए गिने नहीं जाएंगे। फिलहाल आपको बता दें कि इन Asian games में 201 गोल्ड, 111 सिल्वर और 71 ब्रॉन्ज यानी कुल तीन सौ तिरासी मेडल्स के साथ चीन नंबर एक पर है। फिर जापान ने 188 और फिर साउथ कोरिया ने 190 मेडल जीते हैं। हम उम्मीद कर सकते हैं कि अगले Asian games में भारत इन देशों के सामने और मजबूती से खड़ा होगा। न्यूज़ क्लिक को ऐसे ही देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें, हमारी वेबसाइट को पढ़ते रहें। शुक्रिया।